हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे channel get colours with Anu में। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये लगा हुआ है हमारे टेरेस गार्डन में, जो कि है टमाटर के पौधे, और इसमें अच्छी खासी फ्रूटिंग भी हो रही है और बहुत सारी फ्लावरिंग भी हो रही है। तो आइए जानते हैं कि मैं अपने घरों में कैसे इसके ग्रो कर रही हूँ और इसमें क्या फर्टिलाइज़र दे रही हूँ जिससे कि ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से बड़े हो रहे हैं और इनमें बहुत ही अच्छी खासी फ्रूटिंग भी हो रही है। टमाटर का जो पौधा होता है वो बहुत ही ईजिली लग जाता है और इसमें बहुत ज़्यादा टेक केयर करने की इसकी कोई ज़रूरी नहीं होती है। आप इसमें सिर्फ टाइम टू टाइम पे फर्टिलाइज़र देते रहे या फिर आप लिक्विड फर्टिलाइज़र भी देंगे तो ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। साथ में इसमें पानी हमेशा देते रहें क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं ले ली हूँ, बहुत सारे मेरे पास पड़े हुए थे जो कि कुछ चावल की बोरियाँ थीं, कुछ पार्सल्स की बोरियाँ थीं और कुछ मेरे पास ऐसे ही प्लास्टिक पड़े हुए थे, तो मैं उनको यूज़ करके उनके ग्रो बैग्स बना रही हूँ और उनको फिल कर रही हूँ। सबसे पहले मैं अपने ग्रो बैग्स में सूखे हुए पत्ते डाल रही हूँ ताकि उसका जो वज़न है वो बहुत ज़्यादा ना बढ़ जाए और वो जो हमारे पत्ते होते हैं सूखे हुए डीकम्पोज हो जाने के बाद खाद का काम करते हैं, जो कि हमारे पौधों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। साथ में मैं मिट्टी ऐसी बना रही हूँ जिसमें कि नमी तो बनी रहे, साथ में ही वो बहुत ही हल्का भी हो। तो इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ कोकोपीट का, थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन वाली रेत का, और इसमें मैं, मैं मिक्स कर रही हूँ वुड ऐश को, यानी कि लकड़ी की राख को। सबसे मेन चीज़ कि इसमें गोबर की खाद डालें, क्योंकि गर्मियाँ आ गई हैं तो मैं गोबर की खाद नहीं, मैं इसमें उपले की खाद मिक्स कर रही हूँ और उपले का फर्टिलाइज़र भी दूंगी जो कि लिक्विड फर्टिलाइज़र होगा। आप चाहे तो कुछ किचन वेस्टेज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा खाद होता है, आपके पौधों को ग्रो करने में बहुत मदद करता है। गर्मी के दिनों में आप जो भी फल खाते हैं उनके छिलके का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप अपने पौधों में देने के लिए, या फिर प्याज के छिलके का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके पौधों को ग्रो करने में या मजबूत होने में, फ्रूटिंग और फ्लावरिंग करने के साथ साथ उनको घना बनाने में भी बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो यहाँ पे मैं सारी मिट्टियों को अच्छे से पानी से भिगो दी हूँ। उसके बाद ही मैं इसमें सारी सैम्पलिंग्स को लगा रही हूँ ताकि जो हमारे पौधे हैं उनकी जड़ों तक भी पानी ईजिली जा पाए। सबसे ज़रूरी चीज़ कि अगर गर्मी के दिनों में कोई भी पौधे लगाते हैं, नए पौधे किसी या फिर कोई पुराने पौधे रिपोर्ट कर रहे हैं या फिर नर्सरी से लाके किसी पौधे को लगा रहे हैं, तो डायरेक्ट सनलाइट में बिल्कुल नहीं रखना चाहिए। उनसे ये होता है कि आपके जो धूप में लगाए हुए पौधे होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा जल्दी झुलस जाते हैं और उनकी जो एनर्जी होती है वो बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाती है, जिससे कि वो अपने पौधों को अच्छे से ग्रो करने में या फिर फ्रूटिंग फ्लावरिंग करने में हेल्प नहीं कर पाता है। यहाँ तक तो हो गई बात ग्रो बैग की। इसके बाद आप जो ये देख रहे हैं ये क्रेट है जो कि मैं मार्केट से 20 से 25 रुपए में लेके आई हूँ।
जिसको कि आप इजीली घर पे ग्रो बैग की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे होल्स होते हैं, इसलिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ एक कपड़े का, ताकि इस होल से सारी जो मिट्टियाँ हैं हमारे पॉट्स की वो निकल के बाहर ना आ जाए। और इसमें ये भी फ़ायदा होता है कि जो आपके पौधों में बहुत ज़्यादा वाटरिंग हो जाती है, आपके पौधे ओवर वाटरिंग हो जाते हैं, वो भी इसमें नहीं होते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे होल्स होते हैं तो जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो इजली इससे निकल जाता है। तो इसमें नमी बनी रहे, इसलिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ कोकोपीट का। उसके बाद फिर से लकड़ी की राख का और इसमें इस्तेमाल करेंगे हम राइस हस्क का। अगर आपके पास राइस हस्क है तो आप राइस हस्क को डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं अपने पौधों में, कोकोपीट को देने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास दोनों है तो आप दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जो राइस हस्क है वो सेम टू सेम आपको कोकोपीट के जैसी होती है, वो वाटर को बहुत टाइम के लिए स्टोर कर सकती है। गर्मी में इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल ज़रूर करें अगर संभव हो तो, क्योंकि ये आपके पौधों में पानी की कमी को दूर करता है और बहुत टाइम के लिए इसमें नमी बना के रखता है। मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ मूंग के छिलके का। आप चाहे तो सूखे पत्ते को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको मिक्स करने से ये फ़ायदा होता है कि एक तो आपकी जो मिट्टी है वो बहुत ही लाइट वेट हो जाती है और साथ ही साथ ये जब डीकम्पोज होने लगता है तो वो खाद का काम करता है आपके पौधों के लिए। फिर मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ उपली की खाद को, क्योंकि अभी गोबर की खाद का इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा गर्मी के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाएगा आपके पौधों के लिए। उनमें उनकी जो जड़ें हैं वो गलने लग जाती हैं, उनके पत्ते पीले पड़ जाते हैं। तो मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ उपले की खाद। इसकी जो पानी है उसको मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के अपने सारे पौधों पे पहले ही इस्तेमाल कर चुकी हूँ। तो सारे जितने भी उपले बचे हुए थे कुछ इस टाइप के दिख रहे थे और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये इस्तेमाल करने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। बारी आती है हमारे क्रेट को भरने की। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुछ सूखे हुए पत्ते, कुछ कटिंग और प्रूनिंग किए हुए हरे हरे पत्ते दिख रहे होंगे आपको, वो भी इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद कुछ और सूखे हुए डालियाँ जो कि आपके पौधों के लिए बहुत ही अच्छा है और क्रेट की वजन भी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। बहुत लोगों का ये परेशानी होता है कि बहुत ज़्यादा मिट्टी की वजन की वजह से आपकी छत पे बहुत ज़्यादा वजन पड़ रहा होता है। तो ये चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि किसी भी गमले में सबसे पहले सूखे हुए पत्ते या फिर कुछ सूखी हुई डालियाँ डाल दें, जिससे कि आपके जो कोई भी गमले होते हैं उनका जो वज़न होता है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और आपके जो क्रेट या फिर गमले हैं वो वो भी बहुत अच्छे से फिल हो जाता है। अब बारी है कि मैं यहाँ पे कुछ पौधे लगाऊं जो कि टमाटर की लगा रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े पौधे हैं।
मैं इसको लगाने के लिए गहरा गड्ढा कर रही हूँ ताकि इसको अच्छे से सपोर्ट मिल पाए बढ़ने के लिए। अगर आप ऊपर के सतह पे लगा देते हैं तो इनमें जो सपोर्ट है वो नहीं मिल पाता है और इनमें जो चांसेस होते हैं कि आपके पौधे मुरझा सकते हैं या फिर अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएँगे तो इसको गहराई में लगाए ताकि इनकी जो जड़ें हैं वो अच्छे से फैल पाए। अब यहाँ पे मैं फर्टिलाइज़र दे रही हूँ जो कि छाछ का फर्टिलाइज़र है। तो आप चाहे तो पानी भी दे सकते हैं या फिर फर्टिलाइज़र का भी डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं आप किसी भी नए पौधों पे। अभी आप देख सकते होंगे कि इसमें बहुत ही अच्छे से जो कलियाँ हैं वो खिल चुकी हैं और कलियों के बाद में इसमें फ्रूटिंग पॉइंट भी आने लग चुकी है, जिससे कि हमें बहुत ही जल्दी से फ्रूटिंग भी करने को मिलेगा। और आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत सारी जो हमारे पौधे हैं उनमें बहुत सारे फ्रूट्स बनकर तैयार हो चुके हैं, जिनमें की साइजेस आप देख सकते हैं। एक से दो महीने तक में इसकी जो साइजेस है वो काफ़ी बड़ी हो जाएँगी और हार्वेस्ट करने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो जाएगी। अभी मैं इस सारे जो भी फ्लावर हैं उनको टैप टैप कर रही हूँ, इससे पॉलिनेशन होते हैं और आपकी जो फ्लावरिंग और फ्रूटिंग है वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। तो अगर आपके भी पौधे में ऐसे फ्लावर हो रहे हैं तो उनको टैप टैप करिए जिससे कि पॉलिनेशन हो जाएँगे और आपकी जो फ्रूटिंग है वो बहुत ही अच्छी इसमें होने लग जाएगी। अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो like, share and subscribe. Comment में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।